हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 8.3 का Question number 2। तो Question number 2 क्या कहता है, make 5 more examples and find the greater number from them. जो क्वेश्चन नंबर 1 किया था हमने, ये उसका कंटिन्यूशन है। क्वेश्चन नंबर 1 में हमें दो नंबर्स दे रखे थे और हमसे पूछा था कि कौन सा ग्रेटर है। यहाँ पे कह रहा है कि वैसे ही हमें 5 और एग्जाम्पल्स बनाने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने 5 और एग्जाम्पल्स बना लिए इस तरह से। अब हमें इसमें ग्रेटर नंबर देखना है कि कौन सा है। तो यहाँ पे देखो ए वाला पार्ट अगर हम देखें तो ये क्या दे रखा है, 5.1, 5.1 लिख लेंगे। ये दे रखा है 5.010। अब एक चीज देखो, यहाँ पे डेसिमल के बाद 3 नंबर है, यहाँ पे डेसिमल के बाद 1 नंबर है, तो इसको हम पहले 3 नंबर बना लेंगे, तो ये 2 0 बढ़ा लेंगे। अब यहाँ पे देखो ये 5 है, ये 5 है, सेम सेम है, डेसिमल है, डेसिमल है, सेम जगह पर। यहाँ पे ये 1 है, ये 0 है, 1 हमारा 0 से ग्रेटर होता है, तो ये हमारा इससे ग्रेटर हो जाएगा। ऐसे ही हमें कंपेयर करना है। अब यहाँ पे बी वाला पार्ट देख लेते हैं। यहाँ पे क्या दे रखा है, 4.213, यहाँ पे 42.13। अब डेसिमल से जो पहले नंबर होते हैं ना, उनको हम एक साथ देखते हैं। जैसे यहाँ पे ये 4 दे रखा है, यहाँ पे ये 42 दे रखा है। हम सिर्फ 2 को नहीं देखेंगे, हम पूरे 42 को देखेंगे। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि 42 जो है वो 4 से ग्रेटर होता है, तो यहाँ पे तो हम डायरेक्टली ऐसे ही लगा देंगे। सी वाला पार्ट देख लेते हैं। यहाँ पे ये दे रखा है 3.885 और ये दे रखा है 3.895। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये 3 दे रखा है, यहाँ पे ये 3 दे रखा है, डेसिमल की जगह पर डेसिमल दे रखा है, फिर 8 दे रखा है, यहाँ पे भी 8 दे रखा है, यहाँ पे 8 दे रखा है, पर यहाँ पे 9 दे रखा है। इसका मतलब ये नंबर जो है वो ग्रेटर हो जाएगा। डी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या दे रखा है, 2.943, तो ये लिख लेते हैं 2.943, 2.952। अब यहाँ पे 2 की जगह पर 2 दे रखा है, डेसिमल की जगह पर डेसिमल, 9 की जगह पे 9, यहाँ पे ये 4, ये 5, 5 हमारा 4 से ग्रेटर होता है, तो ये नंबर हमारा इस नंबर से ग्रेटर हो जाएगा। ई वाला पार्ट देख लेते हैं। ये क्या दे रखा है, 0.85, ये दे रखा है 0.837। अब यहाँ पे डेसिमल के बाद कितने नंबर्स दे रखे हैं, 1 2, और यहाँ पे 1 2 3, तो इसको भी हम 3 कर लेंगे, तो ये हो जाएगा 0.850। अब यहाँ पे हम कंपेयर करते हैं, ये 0 है, ये 0 है, डेसिमल के बाद डेसिमल लगा है, ये 8 लगा है, ये 8 लगा है, ये 5 है, ये 3 है। 5 हमारा 3 से ग्रेटर होता है, तो ये नंबर भी हमारा इस नंबर से ग्रेटर हो जाएगा। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।